Hello guys, it's me Saurabh Manna, welcome back to my channel. Polytechnic के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जो फर्स्ट सेम वाले स्टूडेंट्स हैं, जो लोग 2021 में एडमिशन लिए हैं, तो उन लोगों के लिए एक अपडेट आया है JUT की तरफ से, झारखंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के द्वारा फर्स्ट सेमेस्टर एक्सटर्नल एग्ज़ाम को लेके। ठीक है, तो आज का इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कब आप लोगों का फॉर्म फिलअप चालू होगा और चलान वगैरह कहाँ से आपको मिलेगा, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ कि विद्यार्थी निर्देश अनुसार उपयुक्त विषयक परीक्षा का आवेदन पत्र निम्न दिशा निर्देश के अनुरूप भरना होगा। ठीक है, ये डिप्लोमा प्रथम सेमेस्टर वालों के लिए है जो 2022 में होने वाला है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे विद्यार्थी जो है वो लोग अपना ज्ञान ज्योति के वेबसाइट में जाएंगे, वहीं पे आपको चलान का प्रिंट मिल जाएगा। वहाँ पे जब आप ज्ञान ज्योति वेबसाइट में जाओगे तो वहाँ पे चलान का जो लिंक है वहाँ पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप अपना चालान को डाउनलोड कर सकते हो। चालान को डाउनलोड करने के बाद वो चालान में जो भी डिटेल्स दिया हुआ है चालान में सब कुछ फिल कर लीजिएगा। ठीक है, और याद रहे जहाँ चालान में एक ऑप्शन दिया रखा रजिस्ट्रेशन और एग्जामिनेशन, तो आप उसमें एग्जामिनेशन लिखिएगा और अपना सेमेस्टर ज़रूर मेंशन कीजिएगा। ठीक है, और अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है तो रजिस्ट्रेशन नंबर भी इसमें आपको मेंशन करना होगा। ठीक है, वो सब चालान भरने के बाद चालान कटवा लीजिएगा बैंक में, और कौन से बैंक में, या तो पंजाब नेशनल बैंक में या तो यूनाइटेड बैंक में। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिएगा पंजाब नेशनल बैंक में कटवाने को चालान। ठीक है, कटवाने के बाद जब चालान बन के आता है तो आपको फिर ज्ञान ज्योति के वेबसाइट में जाना है, वहाँ पे आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के लिए बोला जाएगा। ठीक है, कैसे भरना है मैं आपको दिखा दूँ। देखिए, सबसे पहले आपको ज्ञान ज्योति सर्च करना होगा। ठीक है, सबसे पहले आपको ज्ञान ज्योति में सर्च करना होगा। ज्ञान ज्योति सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको नीचे आना है, ज्ञान ज्योति वर्जन 2.0। ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसका वेबसाइट जो है वो ओपन हो जाएगा। ओके, ये हुआ आपका वेबसाइट। ठीक है, जब आप नीचे तरफ आओगे तो देखिए यहाँ पे आपको चालान भी मिल जाएगा, गेट बैंक चालान है, यहाँ से आप अपना चालान डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे जो click to fill exam form है इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहीं पे आपको लिंक प्रोवाइड किया जाएगा, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना डाल दीजिएगा सेमेस्टर। ठीक है, आप किस सेमेस्टर से बिलोंग करते हैं, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि JUT द्वारा मिला है वो आपको डालना होगा और सेमेस्टर यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा। ठीक है, ये कब से चालू होगा मैं आपको बता दूंगा। करने के बाद बाकी जो जो डिटेल्स आपको बोला जाएगा, जैसे आप आपका क्या क्या सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट आपको क्लिक करना है। आपका चालान का जो UTR number जो बैंक द्वारा मिलेगा वो UTR number आपको उसमें मेंशन करना है। जिस दिन आपने चालान कटवाया था वो डेट मेंशन करना है। सब्जेक्ट्स में टिक कर लीजिएगा। करने के बाद जब उसका प्रिंट आउट निकल के आएगा, प्रिंट आउट निकलने के बाद नीचे में देखिएगा वहाँ पे सिग्नेचर करने के लिए बोला जाएगा, तो वो सिग्नेचर करके आपको कॉलेज में जाके जमा कर देना अलॉन्ग विथ your चालान, ठीक है। आप फॉर्म फिलअप करने के बाद सबमिट जब हो जाएगा तो उसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, ठीक है। प्रिंट आउट निकालने के बाद उसमें आपको सिग्नेचर करने के बाद आपको संस्थान में मतलब कॉलेज में जाके आपको जमा कर देना, ठीक है। बात करते हैं कब से आप लोगों को फॉर्म फिलअप चालू होगा। देखिए परीक्षा आवेदन पत्र भरने का जो डेट है वो 20 मई से चालू होगा, 24 मई इसका लास्ट डेट है, ठीक है। विलंब शुल्क मतलब विदाउट लेट फाइन, और अगर आप लेट फाइन से करते हैं तो 25 मई और 26 मई मतलब 2 दिन आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। और परीक्षा शुल्क की बात कीजिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ नियमित विद्यार्थी 1200, ठीक है। परीक्षा शुल्क एवं विलंब शुल्क के साथ अगर आप लेट से अगर आप करते हो तो, ठीक है, अगर आप विलंब शुल्क के साथ करते हो तो परीक्षा शुल्क एवं विलंब शुल्क के साथ, ओके। नियमित विद्यार्थी 1200, बैकलॉग वाले के लिए एक विषय में 500, दो विषय में 750, तीन या सभी विषय होगा तो 1200 रुपीज़, ठीक है। और अगर आप विलंब शुल्क के साथ अगर आप लेट से देते हो तो आपको एक्स्ट्रा 500 रुपीज़ देना होगा। मतलब जो लेट से जमा नहीं करेंगे फॉर्म उनको तो 1200 रुपीज़ तो देना ही होगा, और अगर आप लेट से जमा करते हो तो आपको एक्स्ट्रा 500 रुपीज़ देना होगा, ठीक है। उसके बाद संस्थान द्वारा परीक्षा आवेदन पत्र को सत्यापन करने का जो डेट है वो 27 लेकर 31 तक है, ठीक है। तो जो चेक करेंगे संस्थान में, कॉलेज में जाकर, जो कॉलेज में जो फैकल्टी है, जो सर लोग हैं, वो लोग आपका तो फॉर्म जो है आपका तो वेरीफाई करेगा कि अगर कहीं गलत है या सही है कि नहीं। तो वो है आपका 27 से 31 के बीच में ये सब काम हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद संस्थानिक अंक अपहरित अपलोड करने का जो डेट है वो 1 से लेकर 4 जून तक डेट दिया हुआ है, ठीक है। और परीक्षा प्रारंभ होने का जो संभावित डेट है वो 8 जून से एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। और जो इंटरनल मार्क्स जो है कॉलेज द्वारा जो भेजने के लिए बोला गया, जैसे इंटरनल एग्ज़ाम का मार्क्स हुआ, फिर आपका जो एक्सटर्नल जो आते हैं आपसे वाइवा वगैरह लेते हैं, प्रैक्टिकल वगैरह जो होगा उसका जो मार्क्स जो वो 1 से लेकर 4 जून तक डेट दिया हुआ है। और आपका जो ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा एक्सटर्नल का वो आपका 8 जून से एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जब आप लोग फॉर्म फिलअप करोगे तो ध्यान से फॉर्म फिलअप कीजिएगा, और याद रहे कोई भी गलती ना हो आप लोगों से, ठीक है। एक गलती हुआ आप ही लोग को प्रॉब्लम हो सकता है, फिर आपको कॉलेज दौड़ना पड़ेगा करेक्शन के लिए, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जब आप लोग फॉर्म फिलअप करोगे तो ध्यान से फॉर्म फिलअप कीजिएगा। जो भी चालान का जो डिटेल्स है जब आप फॉर्म फिलअप करोगे उसमें आप ध्यान से ध्यानपूर्वक आप उसमें फॉर्म फिलअप में जो भी डिटेल्स है वो सब डालिएगा, ठीक है। और जो जो सब्जेक्ट्स है आप पहले अपना सिलेबस देखिएगा, ठीक है। सिलेबस के अनुसार ही टिक कीजिएगा, उल्टा सीधा टिक मत कर दीजिएगा, ठीक है ना।
ये सब हड़बड़ाने वाला कोई काम नहीं, ये सब ध्यानपूर्वक काम करने का है, ठीक है। फिर आप ही को आगे प्रॉब्लम होगा। ओके, सो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.